आनंद रामायण की कथा के अनुसार लंका पर चढ़ाई के लिए समुद्र पर बांधे गए पुल की सुरक्षा का भार Hanuman Ji को सौंपा गया था। Hanuman Ji रात में भगवान राम का ध्यान करते हुए पुल की रक्षा कर रहे थे कि वहां शनि देव पहुंचे और उन्होंने व्यंग्य बाणों से परेशान करने लगे। Hanuman Ji ने शनिदेव के सारे प्रहार को स्वीकार करते हुए कहा कि कृपया वह उन्हें पुल की रक्षा करने दे। शनिदेव बाज नहीं आए, अतः क्रोधित होकर Hanuman Ji ने शनिदेव को अपनी पूंछ में जकड़कर इधर उधर पटकना शुरू कर दिया। काफी देर बाद Hanuman Ji ने उन्हें मुक्त कर दिया और दर्द से निजात पाने के लिए एक तेल लगाने को दिया। इसके बाद से ही शनिदेव को तेल चढ़ाते हैं।